Hindi literature class fourth, पाठ पंद्रह, वीर बालक भोला। वीर बालक भोला, पाठ पंद्रह, पाठ से पहले भारतीय इतिहास शौर्य गाथाओं से भरा हुआ है। इस ऐतिहासिक कहानी में वीर बालक भोला के साहस और बलिदान का रोमांचक वर्णन किया गया है। चलिए हम पाठ को पढ़ते हैं। भोला हाँ यही नाम उस भील बालक का था। वह कोई चौदह पंद्रह वर्ष का रहा होगा। रंग सांवला, मस्त अल्हड़ अल्हड़ का अर्थ होता है मस्त और लापरवाह। किशोर भील सरदार का इकलौता बेटा अरावली पर्वतमाला की सघन पहाड़ियों, सघन मतलब घना, घने पहाड़ियों के बीच में, पहाड़ियों की घाटी में फूस की झोपड़ी में माँ का लाडला, पिता का प्यारा पुत्र। यह वह समय था जब मुगल सत्ता ने सारे देश में अपने पाँव जमा लिए थे। केवल मेवाड़ के महाराणा प्रताप की स्वतंत्र रहकर अपनी अस्मिता अस्मिता का मतलब है अस्तित्व, के लिए संघर्ष कर रहे थे। उन्हें भीलों का पूर्ण सहयोग और सबल प्राप्त था। मेवाड़ के सारे किले मुगलों के अधीन हो चुके थे और महाराणा प्रताप अनेक कष्ट सहते हुए सपरिवार सपरिवार का अर्थ होता है पूरे परिवार के साथ, जंगलों में भटक रहे थे और छापामार युद्ध कर मुगलों को नाको चने चबवा दिए थे। एक दिन भील सरदार ने अपनी पत्नी से कहा, देखो, राणा परिवार के लिए सायंकाल के भोजन की व्यवस्था का भार हम पर है। सायंकाल मतलब शाम की। हम वनवासी राजसी भोजन की व्यवस्था कैसे कर पाएँगे? पत्नी ने सकुचाते हुए कहा मतलब संकोच करते हुए कहा, अरे भोली, राणा जी तो देवता हैं, जो भी रूखा सूखा है भेंट कर देंगे, वे उसे अवश्य ग्रहण करेंगे। भील सरदार ने कहा, और सुन, मैं तो राणा जी के कार्य से अभी जा रहा हूँ, तू भोजन सामग्री तैयार करके भोला के साथ भेज देना। कहकर भील सरदार बाहर चला गया। भील रानी भोजन की व्यवस्था में लग गई।
थोड़ी देर बाद भील रानी ने झोपड़ी से बाहर निकलकर अपनी सांकेतिक भाषा में एक किलकारी की जो अरावली की वादियों में गूंज उठी, जिसे सुनकर सिंह शावक शाह भोला उछलते कूदते तुरंत आ पहुँचा। आते ही माँ से पूछा, क्या बात है माँ? बेटे सुनो मेरी बात ध्यान से, माँ ने कहा। देख बेटा, आज तुझे राणा परिवार के लिए भोजन सामग्री लेकर राणा जी की गुफा तक पहुँचना है। उसने कहा, क्या मैं जाऊँगा? भोला ने खुशी से उछलकर कहा। हाँ, तेरे पिताजी बाहर गए हैं और तुझे ही वह कठिन कार्य करना है, माँ ने कहा। भोला का अंग अंग फड़क उठा, उसकी बाहें खिल उठी। राणा जी के दर्शन करने, उनके चरण स्पर्श करने, रानी माँ का आशीर्वाद लेने और हम उम्र अमर सिंह से मिलने की बरसों पुरानी साध पूरी होने जा रही थी। वह प्रफुल्लित था। प्रफुल्लित का अर्थ होता है खुश, मतलब बहुत खुश था। माँ ने कई महत्वपूर्ण हिदायतें हिदायतें मतलब निर्देश देते हुए तुम्हें ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, ये सब समझाते हुए कहा। माँ ने कई महत्वपूर्ण हिदायतें के साथ भोला को भोजन सामग्री की पोटली पकड़ाई। माँ बार बार समझाती रही, देखो किसी अनजान या मुगल की निगाह तुम पर ना पड़े, पूर्ण गोपनीयता गोपनीयता मतलब पूरे चुपचाप से एकदम छुप के बरतते हुए जाना आदि आदि। पर भोला को भान कहाँ था। वह तो अपने ही विचारों में मग्न था। मग्न का मतलब अपने ही विचारों में डूबा हुआ था। बस एक बात याद थी, राणा परिवार के लिए भोजन पहुंचाना। अपनी लाठी के छोर पर पोटली लटकाई और अच्छा माँ कहकर चल पड़ा अपनी यात्रा पर। उसका मन बल्लियों उछल रहा था। मैं भी एक दिन महान सैनिक योद्धा बनूँगा। मेरा निशाना पक्का है ही। मैं भी आज़ादी की लड़ाई लड़ूँगा और सबको बता दूँगा कि हम वनवासी भील भी किसी से कम नहीं है। इन्हीं विचारों में झूमता भोला बढ़ रहा था अपने गंतव्य मतलब जहाँ उस जिसका अर्थ है जहाँ जाना हो उसकी ओर।
उसके पाँव में पंख लग गए थे। पाँव में पंख लगना मतलब बहुत तेज़ी से चलने लगा था वो। सूर्य भगवान भी दिन भर के थके हुए थे। स्वर्णिमा आभा बिखेरते हुए अस्ताचल मतलब जहाँ सूरज डूबता है, की ओर बढ़े जा रहे थे। घने पहाड़ों की छांव तले सोई हुई साँझ अंगड़ाइयाँ लेकर जाग उठी थी। उन पहाड़ियों को एक तरफ से अपनी गोद में समेटने लगी। भोला अपनी ही मस्ती में उछलता कूदता चला जा रहा था कि अचानक एक पहाड़ी के मोड़ पर उसे एक कड़कदार आवाज़ सुनाई दी, कहाँ जा रहा है, ठहर। और इसी के साथ दस ग्यारह मुगल सैनिकों ने उसे घेर लिया। रुकने के सिवा भोला के सामने और कोई चारा ना था, पर वह घबराया नहीं। निडर होकर बोला, अपने गाँव, अपने घर। दो सैनिकों ने आगे बढ़कर उसे पकड़ लिया। सैनिक सरदार ने दूसरा प्रश्न किया, इस पोटली में क्या है? भोजन सामग्री, भोला ने उत्तर दिया। कौन है तू और इसे कहाँ ले जा रहा है? सरदार ने फिर पूछा। भोला चुप। सरदार ने फिर कहा, देख अगर तू हमें राणा का पता बता दे तो हम तुझे ढेर सारी स्वर्ण मुद्राएँ देंगे। साथ ही स्वर्ण मुद्रा दिखाते हुए कहा, ऐसी मुझे मालूम नहीं, अगर मालूम होता तो भी तुझे नहीं बताता। भोला ने क्रोध से कहा। सिपाहियों ने उसे दो धौंस जमाए और कहा, देख हमें बल प्रयोग करने पर मजबूर मत कर। सही सही बता, हमें राणा को पकड़ना है, तुझे मारेंगे नहीं, सोना और देंगे। सरदार ने लालच देते हुए कहा, थूकता हूँ तुम्हारे इस सोने पर। और भोला ने सचमुच उस मुगल सरदार पर थूक दिया। सरदार आग बबूला हो गया। आग बबूला का मतलब बहुत ही गुस्से में हो गया, गुस्सा आ गया उसे। सभी सिपाही लात घूंसों से उसे मारने लगे। भोला लहूलुहान हो गया। एक सिपाही ने उसके बाल पकड़कर कहा, अब भी बता दे, नहीं तो तुझे मार डालेंगे। भोला इस अवस्था में भी हंस पड़ा। उसने हँसते हुए कहा, मार डालोगे तो तुम्हें राणा का पता कहाँ से मिलेगा? ठहरो, इसे मारना नहीं है। मुझे लगता है कि यह राणा का सही पता ठिकाना जानता है। इसे इतनी यातना दो कि यह क्या इसके फरिश्ते भी बोल पड़े। यातना मतलब बहुत तकलीफ दो, उसके ऊपर अत्याचार करो। गुस्से से उबलते हुए सरदार ने कहा। भोला ने सोचा, अब क्या किया जाए, कहीं ऐसा ना हो कि यातना पीड़ा से घबराकर मेरी जुबान से सच ना निकल जाए। अचानक उसकी आँखों में खुशी की चमक बढ़ी। उस धक्का मुक्की में उसने झपट कर मुगल सैनिक की कमर से कटार खींच ली। मुगल सैनिक घबराकर पीछे हटे। बिजली की तेजी से भोला ने अपनी जीभ काटकर मुगल सरदार के सामने फेंक दी और फिर लहूलुहान मुँह से, लहूलुहान का अर्थ होता है खून से तर, खून से भरा हुआ, लहूलुहान मुँह से होकर अट्टहास कर उठा। मुगल सैनिक और उसका सरदार सदके में आ गए। सदके मतलब सदमे में आ गए। गजब, इसने अपनी मालिक की जान बचाने के लिए खुद की जुबान काट ली, हमारे मंसूबों पर पानी फेर दिया। मंसूबों का अर्थ होता है इरादों। इसी खुन्नस में, खुन्नस का अर्थ होता है क्रोध में, इसी खुन्नस में उन्होंने वीर बालक भोला की गर्दन उड़ा दी। आसपास के पेड़ों पर बैठे पक्षी शोर मचाते हुए आसमान में चारों ओर उड़ चले, मानो वीर बालक की यशोगाथा दिग दिगंत में फैल गई। यशोगाथा का अर्थ होता है यश की गाथा, मतलब वीर बालक के यश की गाथा। दिग्दिगंत का अर्थ होता है सभी दिशाओं में, उसकी यश की गाथा सभी दिशाओं में फैल गई। तो आपने देखा इस कहानी में कि कैसे वीर बालक भोला ने अपनी मालिक की जान बचाने के लिए अपनी जीभ मुगल शासकों के सामने, सरदार के सामने कैसे काट कर फेंक कर अपनी बहादुरी और वीरता का परिचय दिया।
अपने साहस और अपने बलिदान से। जीवन मूल्य। राष्ट्र प्रेम से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है। हमें अपने राष्ट्र से प्रेम करना चाहिए।